जमीन जल चुकी, आसमान बाकी है, सूखे कुएँ तेरा इम्तिहान बाकी है। बरस जाना इस बार वक्त पर ए मेघ, किसी का मकान गिरवी है, किसी का लगान बाकी है। किसी कवि की ये चार पंक्तियाँ आज उत्तर प्रदेश में आग से तबाह हो रहे किसानों की बर्बादी के सामने नाकाफी लग रही हैं। पेट काटकर, साहूकार से कर्जा लेकर, बच्चे की फीस से लेकर माँ की दवाई तक से समझौता करके जैसे तैसे बुआई की, खाद पानी चलाया, चिलचिलाती धूप में पसीना बहाया और जब लहलहाते सोने की तरह फसल पककर तैयार हुई तो एक चिंगारी ने सब कुछ जलाकर राख कर दिया। जी साहब, किसान की यही कहानी है। कभी सूखा, कभी ओला, कभी अतिवृष्टि, तो आजकल रोज लगती आग ने उसे तबाह कर रखा है। ऐसा कोई दिन नहीं जा रहा जब गोरखपुर बस्ती मंडल के किसी गाँव में एक छोटी सी चिंगारी आग की शक्ल लेकर कई बीघा या कई एकड़ गेहूँ की फसल को जलाकर राख न कर दे रही हो। बुधवार को भी santkabir nagar के लहुरादेवा और पैली गाँव में बहत्तर बीघा फसल जलकर राख हो गई। बताया जा रहा है कि यह हादसा कंबाइन मशीन से कटाई के समय एक चिंगारी निकलने से हुआ। आसपास के ग्रामीणों ने आग बुझाने के कई जतन किए, लेकिन देखते ही देखते आग ने विकराल रूप ग्रहण कर लिया। इसी तरह महुली के कोल्हू गाढ़ा की दलित बस्ती में अज्ञात कारणों से बाबूराम के छप्पर में आग लग गई। एक मोटरसाइकिल और तीन बीघा फसल जलकर राख हो गई। अजय कुमार सिंह, Live Hindustan, गोरखपुर। जमीन जल चुकी, आसमान।